अगर आप भी बाइक चलाने के शौकीन हैं और तेल की बढ़ती हुई कीमतों से परेशान हो गए हैं तो ये खबर देख और सुन लिजे अब आपके चिंता दूर करने के लिए हीरो स्प्लेंडर अपने नए अवतार में जल्द ही आपके वीच आ रहा है क्या इसके खासियत है और कितना किलोमेटर चलने वाला है सब बताएंगे और ये भी बताएंगे कि जहां 60-70 पर जनरल गाडियां दमधोर देती हैं तो वहीं इसके बारे में ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि ये इलेक्ट्रिक बाइक 240 किलोमेटर की रेंज वाली बाइक है ये सब कुछ है हम आपको बताएंगे लेकिन ये सब जानने के लिए आप हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें दरसल इलेक्ट्रिक टूविलर्स की डिमांड भारत में तेजी से बढ़ रही है अब तक रिबोल्ट, टार्क, साइबर्क और ओबेन जैसे स्टार्टप अपनी इलेक्ट्रिक बाइक्स बाजार में लॉंच कर चुके हैं ऐसे में चर्चा है कि देश की टॉप टूविलर कमपणी हीरो मोटोकॉप भी जल्द अपनी बेस्ट स्टेलर बाइक हीरो स्प्लेंडर का इलेक्ट्रिक वेरियंट बाजार में उतार सकती है इलेक्ट्रिक टूविलर की डिमान हरत में तेजी से बढ़ रही है अब तक रिबोल्ट है टॉर्प, साइबॉर्ग और ओवेन जैसे स्टार्ट अप अपनी इलेक्ट्रिक बाइक्स बाजार में लॉंच कर चुके हैं ऐसे में चर्चा है कि डिष की टॉप टूविलर कमपनी हिरो मोटो कॉप भी यही तरज पर अब एक निया काम करने जा रही है सब कुछ भूल जाना होगा यानि की कोई टेंशन नहीं लेनी होगी जदातर देखा जाता है कि लोग तेल की कीमतों से परिशान होकर इलेक्रिक बाइक खरीद रहे हैं लेकिन उस इलेक्रिक बाइक में भी इतनी रेंज नहीं मिल पाती जो कि हीरो मोटोकॉप यानि कि हीरो स्प्रेंडर अपने इलेक्रिक वर्जन में ले कर आ रहा है अगर ऐसा होता है तो यकीन मानिए एक बार चार्ज करने पर आप इसी बाइक से 240 किलोमेटर की यात्रा बिना किसी जीजग के कर सकते हैं अब देखना ये है कि हीरो कब तक अपनी इस बाइक को मार्केट में लॉंच कर पाता है क्योंकि कहा ये जाता है हीरो मोटो कॉप कमपनी के बारे में कि मार्केट का कोई भी नया ट्रेंड ये कमपनी नहीं छोड़ती है और कोई भी नया आवसर अपने हाथ से जाने नहीं देती ऐसे में हीरो का इलेक्ट्रिक वर्जन लोगों को कितना पसंद आता है लोग इसे कितने खरीदते हैं और कितना पसंद करते हैं ये सब कुछ तब पर निर्भर करेगा जब ये बाइक मार्केट में आ जाएगी ऐसे में आपने देखा होगा कि वेहार में नहीं पुरे भारत में हीरो स्प्रेंडर की खपत बहुत जादा है मार्केट में यही कारण है कि हीरो स्प्रेंडर की बाइक जो है वो फर्स्ट स्टिलर कही जाती है इस कमपनी के लिए अब ऐसे में टॉप स्टिलर इस बाइक का नया वर्जन मार्केट में जल्धी आ रहा है इंसे जार करना है कि आपको और हमें कब तक ये 240 किलो मेटर की रेंज वाली बाइक मिल पाएगी इलेक्टिक वर्जन सभी कमपनिया ला रही है और ऐसे में अब हीरो मोटो कॉप ने भी इसी तरज पर अपना कदम बढ़ा दिया है आप बने रहें Life Cities के साथ यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजे ताकि हम आपको खबरों से अपडेट रख सकें